साईं की बात। बच्चे, तुम वही हो ना मेरे बच्चे जो दिल से सबको आशीर्वाद देते हो, है ना? सबके लिए अच्छा सोचते हो, सबको आशीर्वाद देते हो। और कई लोग तो ऐसे होते हैं जो आशीर्वाद देने में इतनी कंजूसी करते हैं ना, वो आशीर्वाद देते ही नहीं हैं और पैसों से आशीर्वाद को खरीदने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन तुम वैसे नहीं हो। तुम जिसको भी आशीर्वाद देते हो ना, दिल से देते हो और अच्छा ही सोचते हो सबके लिए। तुम सच्चे भक्त हो साईं के, सच्चे दीवाने हो साईं के। तुम मेरे बहुत प्यारे बच्चे हो, बहुत प्यारे। और तुम्हें आज एक आशीर्वाद दूं मैं कि तुम्हारा बाबा हर हाल में तुम्हारे साथ रहेगा, हमेशा, ज़िंदगी भर मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। और मैं तुम्हें एक आशीर्वाद और देता हूँ मेरे बच्चे कि तुम्हारी भक्ति पूरी ज़िंदगी रहेगी, मुझसे जुड़े रहोगे हमेशा हमेशा। ज़िंदगी भर तुम अपने साईं से जुड़े रहोगे मेरे बच्चे। तुम इतना प्यार करोगे ना मुझसे और मैं तुमसे कि हमें कोई जुदा नहीं कर पाएगा, कोई नहीं मेरे बच्चे। और तुम और मैं हम साथ में ही रहेंगे। और जब भी अपने साईं की ज़रूरत पड़े ना, कभी भी, तो सिर्फ एक बार आवाज़ लगा देना साईं, बस तुम्हारा साईं दौड़ा दौड़ा तुम्हारे पास चलकर आएगा मेरे बच्चे। चाहे मैं कहीं भी होऊंगा ना, मैं तुम्हारे पास दौड़ा दौड़ा चलकर आऊँगा, तुम देखना। इसी तरीके से तुम जिससे भी प्यार करते हो या जिसके लिए मुझसे मिन्नतें करते हो, प्रार्थनाएं करते हो ना, उनकी ज़िंदगी भी अच्छी रहेगी, उनका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहेगा, वो बहुत सुख समृद्धि पाएंगे और उन्हें कभी कम नहीं मिलेगा, कभी कम नहीं पड़ेगा उनके पास। उनके भंडारे हमेशा भरे रहेंगे, हमेशा। और जो तुम रिश्तेदारों से परेशान रहते हो ना, चिंता में रहते हो, उन सबसे भी तुम बाहर निकल जाओगे और तुम इतने मजबूत हो जाओगे कि कुछ भी कोई तुमसे कह दे या कुछ भी तुमसे कोई बोल देना, लेकिन फिर भी तुम अपने उद्देश्य से हटोगे नहीं। तुम्हारा लक्ष्य बिल्कुल सीधा है और तुम बिल्कुल भटकोगे नहीं मेरे बच्चे। और उसका यही परिणाम निकलेगा कि तुम अपने लक्ष्य को प्राप्त करोगे मेरे बच्चे, और तुम्हारी कीर्ति इस समाज में गूंजेगी मेरे बच्चे। ये कीर्ति इस समाज में गूंजेगी। तुम जितना आगे बढ़ोगे ना समाज में, तो देखो इस समाज में बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो शायद तुम्हें बहुत पसंद करेंगे और कई लोग ऐसे भी होंगे जो तुमसे ईर्ष्या भी करेंगे। लेकिन ईर्ष्या करने वालों से डरना मत, घबराना मत। तुम पर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाएंगे, तुम्हें परेशान करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उसके बावजूद तुम्हें अपने पैरों को मजबूत करना होगा और आगे बढ़ना होगा तुम्हें। मैं तुम्हें आगे बढ़ाऊंगा, बस तुम अपना जज्बा मत खोना, तुम अपना जुनून मत खोना कभी भी मेरे बच्चे, किसी के लिए भी। अपने अंदर जो जुनून बना कर रखा है ना तुमने, जो तुम्हारे अंदर मजबूताई है, बस वही रहनी चाहिए। तुम कमज़ोर पड़ ही नहीं सकते क्योंकि तुम मेरे बच्चे हो। ऐसे कैसे तुम कमज़ोर पड़ जाओगे, बोलो। और सुनो, आज एक और आशीर्वाद देता हूँ कि जब जब तुम मेरी साइंस का चरित्र पढ़ते हो ना, तब तब तुम्हें कुछ ना कुछ संकेत प्राप्त होते हैं, है ना? लेकिन अगली बार से जब भी तुम मेरी साइंस का चरित्र पढ़ोगे तो तुम्हें अब एक नया एक नया अध्याय सुनने में आएगा, समझने में आएगा। तुमने पुरानी चीज़ों को बहुत बार पढ़ा होगा, दोहराया भी होगा, लेकिन इस बार उन्हीं पुरानी चीज़ों को पढ़कर तुम्हें कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी, कुछ नई चीज़ें तुम्हारे सामने आएँगी मेरे बच्चे। जब भी तुम साइंस का चरित्र जी खोलोगे ना, तब तब तुम्हें कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा और तुम्हारे भंडारे भरे रहेंगे मेरे बच्चे, इतने भरे रहेंगे कि तुम्हें कम नहीं पड़ेगा, क्योंकि तुम इस धरती पर लेने नहीं आए, देने के लिए आए हो। तुम्हें देना ही है, लेना नहीं है मेरे बच्चे, क्योंकि मैं तुम्हें इतना दे रहा हूँ कि तुम आगे बस बांटते रहोगे। तुम देने आए हो मेरे बच्चे, खुशियाँ, प्यार, चीज़ें मेरे बच्चे तुम देने आए हो। और ये तुम्हारे कर्मों में भी झलकता है मेरे बच्चे, ये तुम्हारे व्यवहार में, तुम्हारे चरित्र में झलकता है मेरे बच्चे। तुम्हारी जो ये वाणी है ना, इससे तुम बहुत कुछ पालोगे मेरे बच्चे, बहुत कुछ। तुम इतने प्यारे हो जाओगे सबके, इतने प्यारे, इतने चहीते कि सब लोग तुमसे प्यार करेंगे और तुम में सबकी जान बसेगी मेरे बच्चे। और एक आशीर्वाद और दूँगा कि आज की कीमत को तुम इतनी अच्छे से तुम्हें समझ में आ जाएगा ना कि तुम आज में ही जियोगे, कभी भूतकाल में या भविष्य में नहीं जियोगे। तुम आज में जीना शुरू करोगे और आज में ही खुश रहा करोगे तुम। तुम सब भूल जाओगे अपना भूतकाल, अपना भविष्य, सब कुछ। तुम सिर्फ़ याद रखोगे अपना वर्तमान और तुम्हें अपने वर्तमान की इतनी कीमत होगी ना कि तुम कुछ भी याद नहीं करोगे, कुछ भी उल्टा सीधा तुम्हें याद नहीं आएगा। और जो तुम्हारे स्वर है ना, जो तुम्हारे शब्द हैं, उस पर माँ सरस्वती विराजित हो जाएँगी मेरे बच्चे और सब कुछ अच्छा ही होगा। और जो तुम्हारी ध्वनि है, जो तुम्हारा व्यवहार है, जो तुम्हारे स्वर है, ये लोगों के दिल को छू लेंगे मेरे बच्चे। तुम जहाँ बैठोगे, जहाँ जाओगे ना, वहाँ तुम अपनी छाप छोड़ोगे। वहाँ पर लोग तुम्हारी तारीफें करते नहीं थकेंगे। ये आशीर्वाद है तुम्हारे साथ। और सुनो, मैं तुम्हें आशीर्वाद पर आशीर्वाद देता जा रहा हूँ। जानते हो क्यों? क्योंकि आज तुम्हारा साईं बहुत खुश है, तुमसे बहुत बहुत खुश है। और एक बात सुनो, जो लोग तुमसे नफरत करते हैं ना, जिन्होंने तुम्हारे साथ दुर्व्यवहार किया है, नफरत की है, गलत चीज़ें बोली है, एक दिन वो भी आएँगे तुम्हारे पास और वही लोग तुमसे इतना प्यार करेंगे ना, और अपनी गलतियों का पछतावा लेकर तुम्हारे पास आएँगे, तुम्हारे पैरों में झुक जाएँगे मेरे बच्चे, तुम देखना। क्योंकि तुम्हारा करने का तरीका हमेशा अलग रहा है और तुम अलग ही रहे हो और तुम अलग ही रहोगे क्योंकि तुम मेरे बच्चे हो। तुम बहुत प्यारे बच्चे हो मेरे बच्चे और तुम्हारी हर एक चीज़ मुझ तक पहुँच जाती है और कभी कभी तुम्हें लगे ना कि तुम्हें अपनी बात मुझ तक कैसे पहुँचानी है, वो क्या तरीका है। तो सुनो, ईश्वर तक पहुँचने का एक ही रास्ता है, मेरा नाम जाप या मेरा पारायण। तुम मेरा नाम जाप या मेरा पारायण करोगे ना, मेरे नाम से मेरा नाम जाप कर कर, मेरे विश्वास पर अपनी इच्छा रखकर, तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुम्हारी वो इच्छा ज़रूर पूरी होगी मेरे बच्चे, ज़रूर पूरी होगी। और अगर तुम्हारी सोच में कुछ गलत सलत कोई चीज़ें आ भी जाएं, कुछ गलत चीज़ें हो भी जाएं ना मेरे बच्चे, तो चिंता मत करना, वो भी सब सुधर जाएगा मेरे बच्चे, वो भी सब अच्छा हो जाएगा। और हर रिश्ते प्यारे हो जाएंगे, तुम्हें हर एक रिश्तों से प्यार मिलेगा, मेरी भक्ति मिलेगी। और मेरी भक्ति सिर्फ आज या कल की नहीं, मेरी भक्ति हमेशा ज़िंदगी भर की तुम्हें मिलेगी, हमेशा। और तुमसे एक बात और कहूँ, आने वाले एक साल के अंदर मेरे बच्चे तुम अपने जीवन में इतनी तरक्की कर जाओगे, इतनी बढ़ोतरी कर जाओगे, इतनी उन्नति कर जाओगे कि बस पूछो मत। तुम इतना आगे पहुंच जाओगे कि सब कुछ पलट हो जाएगा, सब कुछ पलट हो जाएगा मेरे बच्चे, और तुम सब कुछ पालोगे। जो भी तुम चाहते हो ना, जो भी हासिल करना चाहते हो, जो भी तुम्हारे सपने थे, जो भी तुम्हारी सोच थी कि वो तुम करना चाहते हो, तुम नाम, पैसा, सब कुछ कमाना चाहते हो ना, तुम्हें सब मिलेगा, सब। तुम्हें नाम भी मिलेगा, तुम्हें बहुत सारे लोग प्यार करने वाले भी मिलेंगे, और बहुत सारे लोग ऐसे भी मिलेंगे कि जिनकी जान तुम में बसती होगी, जो तुम्हारे बिना रह नहीं पाएंगे, इतना प्यार करेंगे तुमसे। तुम देखते जाओ बस। अब ये तुम्हारा साईं ने तुम्हें आशीर्वाद दे दिया है और वो आशीर्वाद मेरा बहुत जल्दी फलीभूत होने वाला है मेरे बच्चे। तुम्हारी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी होने वाली है और तुमने बहुत प्यारी भक्ति की है मेरी, बहुत सच्चे दिल से, बहुत ईमानदारी से, है ना। और सुनो, कुछ आज मेरे बच्चे ना बहुत नाराज़ है, बहुत उदास है मेरे बच्चे, क्योंकि उनके साथ जो हो रहा है ना वो अच्छा नहीं हो रहा, सही नहीं हो रहा, वो उनके साथ गलत हो रहा है। ये मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुम्हारी कोई गलती नहीं, कहीं पर नहीं, पर कुछ लोग ऐसे बदतमीज़ है ना, इतने बदतमीज़ लोग हैं कि उनकी तुमसे इतनी ईर्ष्या है ना, कभी वो मुझसे जलते हैं, कभी वो तुमसे जलते हैं, और जो भी मैं तुम्हें देता हूँ ना, उन सब चीज़ों से वो तुमसे जलते हैं, और इस कारण ना मेरे बच्चे वो हमेशा तुम्हें तंग करने की कोशिश करते हैं। लेकिन तुम पीछे मत हटना, तुम खड़े रहना, डट कर रहना। तुम्हारा बाबा तुम्हारे साथ था, बाबा तुम्हारे साथ है मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, बिल्कुल भी नहीं मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हारे कुछ पुराने कपड़े रखे हुए हैं ना अंदर अलमारी में, उसे उठाओ और उसे ऐसे एक बच्चे को दो जिसे ज़रूरत है मेरे बच्चे। उस बच्चे को मेरे बहुत ठंड लग रही है मेरे बच्चे, और तुम्हारे द्वारा वो कपड़े जाएंगे। तो मेरे बच्चों को ढूंढो और जाकर दो। और रही ढूंढने की बात तो चलो ठीक है, वो बच्चा भी तुम्हारे सामने जल्द ही आ जाएगा अपने आप, उसे दे देना मेरे बच्चे। खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।